मेहनत तो स्टार्टिंग से ही था कि हाँ हमको कुछ अच्छा नंबर लाना है। बात मतलब टॉपर की नहीं है, बात है कि कैसे अच्छे से हम पढ़ें स्टार्टिंग से। हमको स्टार्टिंग से ही कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा मतलब एक जैसा पढ़ना पड़ेगा। कहीं मतलब बीच में हम लोग पढ़ रहे हैं, बीच में छोड़ दिया, ऐसा नहीं। मतलब लगातार आप जित चार घंटा पढ़ो, पाँच घंटा या दो ही घंटा पढ़ो, लेकिन लगातार मतलब पूरा साल भर पढ़ो। मेरा रूटीन यही था कि एक तो सारा सब्जेक्ट को मतलब डेली देखना है, यही कि आप पूरा मन से मेहनत करो, मतलब दिखावा के लिए नहीं पढ़ना है। आप जितना देर ही पढ़ो अपने मन से पढ़ो कि हाँ हमको अच्छा नंबर लाना है, तभी आप अच्छा नंबर ला सकते। थैंक यू सो मच. और मैं के वी स्टूडियो को भी थैंक यू बोलना चाहूँगी, स्पेशली रोशन सर को, जिनके वजह से हम जैसे बच्चों को ऐसे प्लेटफॉर्म पे बोलने का मौका मिला है कि हम लोग अपनी बात रख सकें। Thank you so much.
कहते हैं ना, जब कुछ मन में ठान लो तो नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है, और यह सच कर दिखाया है बेगूसराय की बिटिया शालू राज ने। नमस्कार, स्वागत है आप सबों का केवी स्टूडियो बेगूसराय में। मैं हूं आपका दोस्त गौरव कुमार पाठक। अभी मैं बेगूसराय के डुमरी आया हूं और मैं बता दूं, जिस बेटी के साथ मैं हूं उन्हें आज हर कोई सराह रहा है, उन्हें बधाई दे रहा है और उनकी मेधा की तारीफ कर रहा है। इस वर्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित इंटर की परीक्षा में कॉमर्स संकाय में इन्होंने संपूर्ण बेगूसराय में पहला स्थान प्राप्त करके न सिर्फ अपने माता-पिता का, अपने महाविद्यालय का, बल्कि हम सबों का भी मान बढ़ाया है। तो हम इनसे मिलेंगे और जानेंगे इनकी सफलता की कहानी, इनकी जुबानी। सर, प्रथम शालू, बहुत बहुत बधाई आपको, आपने एक नया कीर्तिमान बनाया है।
मेरा नाम शालू राज है, मेरे पापा का नाम संजय कुमार, मेरी माँ का नाम बीना कुमारी। मैं बेगूसराय में हूँ, बेगूसराय ज़िले से हूँ और मैं मेरे ट्वेल्थ का एग्ज़ाम जीडी कॉलेज से दिया है। स्कूल फर्स्ट तो फर्स्ट स्कूल मेरा यहीं घर के बगल डुमरी में ही है, जो एचपीएस पब्लिक स्कूल है, वहाँ से मैंने एट्थ तक पढ़ाई की है। उसके बाद नाइन्थ और टेंथ मैंने आरटीएस विद्यापीठ से किया है। उसके आगे मैंने जो अलेवेंथ और ट्वेल्थ की पढ़ाई की है वो जीडी कॉलेज से किया किया है, जहाँ पे मैंने कॉमर्स लिया था।
शालू, एक क्वेश्चन लेना चाहेंगे हम आपसे कि आपने जो स्ट्रीम का चयन किया वो कॉमर्स का चयन किया। अमूमन ये देखा जाता है कि स्टूडेंट्स में साइंस को लेकर क्रेज होता है या आर्ट्स को लेकर क्रेज होता है, कॉमर्स में उतनी संख्याएं नहीं होती, फिर भी आपने कॉमर्स को चुना, इसका कारण क्या है?
इसका कारण यही है कि हमको आगे चल के सीए का पढ़ाई करना है, सीए बनना है, और उसके लिए कॉमर्स एक इम्पोर्टेंट, जो तीनों स्ट्रीम है उसमें कॉमर्स एक इम्पोर्टेंट महत्व रखता है सीए के लिए, जिसमें अकाउंट या इकोनॉमिक्स की पढ़ाई होती है। इसलिए मुझे लगा कि सीए के लिए कॉमर्स ज़्यादा सही रहेगा, इसलिए।
आप सीए करना चाहती है, फिर से शुभकामनाएं रहेगी सीए के लिए भी। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप जिला टॉपर बनी हो, आपने जीडी कॉलेज का नाम रोशन किया, अपने शिक्षकों का नाम रोशन किया, तो कभी आपने सोचा था कि आपको इतने अच्छे अंक आएंगे?
मतलब मेहनत तो स्टार्टिंग से ही था कि हाँ हमको कुछ अच्छा नंबर लाना है, लेकिन मतलब ऐसा कुछ सोचा नहीं था कि हाँ हमको जिला टॉपर के चुना जाएगा या मैं जिला टॉपर बनूँगी। लेकिन हाँ ये था कि ये पता था कि अच्छा नंबर आएगा, क्योंकि स्टार्टिंग से उतना मेहनत था तो था कि अच्छा नंबर तो आएगा ही।
तो यहाँ तक पहुँचने में आपने जो मेहनत किया उसके बारे में बताएँ।
सबसे पहले तो बात मतलब टॉपर की नहीं है, बात है कि कैसे अच्छे से हम पढ़ें स्टार्टिंग से। हमको स्टार्टिंग से ही कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, मतलब एक जैसा पढ़ना पड़ेगा। कहीं मतलब बीच में हम लोग पढ़ रहे हैं, बीच में छोड़ दिया, ऐसा नहीं, मतलब लगातार आप जित चार घंटा पढ़ो, पाँच घंटा या दो ही घंटा पढ़ो, लेकिन लगातार मतलब पूरा साल भर पढ़ो। और बीच बीच में रिवीजन बहुत ज़रूरी है। आप जो पढ़ रहे हो मतलब ऐसा नहीं कि हम साल भर पढ़े और एग्जाम के टाइम रिवीजन करेंगे, मतलब साल भर जो पढ़ रहे हैं बीच में पंद्रह दिन में, बीस दिन में हम रिवीजन उसको करते रहेंगे, बस इतना ही काफ़ी है कि सब। और मेरे पढ़ाई में मम्मी पापा दादी सबका पूरा सपोर्ट रहा है कि मतलब सिर्फ कि पढ़ने पे ध्यान दो, तुम्हारा काम है पढ़ना, तुम तुमको जो सही लगता है जैसे पढ़ने के लिए जहाँ तुमको कोचिंग करना है, सब हमको पूरा छूट था कि आप जैसे पढ़ना है, ऑनलाइन पढ़ना है, ऑफलाइन पढ़ना है, आ, सारा कुछ मेरा डिसीजन था। बस मम्मी पापा और दादी और घर में जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं सबका सपोर्ट था। मेरा रूटीन यही था कि एक तो सारा सब्जेक्ट को मतलब डेली देखना है, जो भी इम्पोर्टेंट, मतलब ऐसा नहीं जिसमें हम वीक है सिर्फ उसको ध्यान देंगे या जिसमें हमको आता है, पांचों मतलब मेन पांच सब्जेक्ट होता है उसमें पांचों में हमको ध्यान देते रहना है डेली बेसिस पे। और उसको बीच बीच में रिवीजन भी हम वीक में करते रहते थे, जो एक वीक में पढ़े हैं उसके लिए, और वैसे ही मेरा चल रहा था। हम जो कॉमर्स पढ़े हैं वो जीडी कॉलेज के पास एस कॉन्सेप्ट जोन है, वहाँ पे सर हैं, उन्हीं से पढ़ा। सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, जिससे क्या हुआ कि एक हेल्प मिल गया कि जो हम किए कॉमर्स में, जो भी टॉप किए हैं उनके पीछे उनका भी बहुत बड़ा हाथ है कि वो भी साथ में आ, मेरे साथ मेहनत कर रहे थे, पढ़ा रहे थे हमको, तो उससे भी बहुत हेल्प हुआ। स्टार्टिंग में तो कॉलेज जब हम एडमिशन लिए थे तो कोरोना के कारण बहुत दिन बंद था कॉलेज, उसके बाद जब खुला तो कॉलेज से भी बहुत पढ़ाई अच्छी हो रही थी, तो वहाँ से भी बहुत सपोर्ट मिला कॉलेज जीडी कॉलेज से भी।
जो दूसरे स्टूडेंट्स चाहते होंगे कि उनको भी अच्छे अंक आए, वो भी आपकी तरह टॉपर बने, उनसे क्या मैसेज होगा आपका?
यही कि आप पूरा मन से मेहनत करो, मतलब दिखावा के लिए नहीं पढ़ना है, आप जितना देर ही पढ़ो अपने मन से पढ़ो कि हाँ हमको अच्छा नंबर लाना है, तभी आप अच्छा नंबर ला सकते हैं। अगर आपके मन में है कि हमको लाना है तो आप दो घंटा या चार घंटा ही पढ़ो, लेकिन मन से पढ़ो।
अपने परिवार के सपोर्ट को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
मतलब जितना हम पढ़ाई को लेकर जितना सपोर्टिव रहे उतना मेरे पेरेंट्स भी हमको लेकर सपोर्टिव रहे हैं। मतलब जितना मैं मैं टॉप करने में जितना मेरा हाथ है उतना ही मेरे पेरेंट्स, मम्मी पापा, दादी दादा सबका उतना ही हाथ रहा।
आप अपना आदर्श किन्हें मानते हैं?
मैं अपना आदर्श मेरी मम्मी को मानती हूँ।
पढ़ने के अलावा और क्या शौक हैं आपके?
हाँ, मतलब पढ़ाई के अलावा भी हम हर चीज़ में एक्टिव रहते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ पढ़ाई पर ही फोकस है। मेरा अलग से बुक भी पढ़ना, थोड़ा बहुत डांस पे भी हम ध्यान दे लेते हैं, कर लेते हैं, तो ऐसे ही।
सालू, आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है?
कॉमर्स लिए हैं, इसमें उसमें मेरा फेवरेट सब्जेक्ट अकाउंट है। अकाउंटेंसी में जो भी क्वेश्चन या उसका थ्योरी भी हमको पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए अकाउंट मेरा फेवरेट सब्जेक्ट।
तैयारी के साथ साथ हमारा जो एग्ज़ाम होता है वो दिन काफ़ी मायने रखता है। क्योंकि आप अच्छी तैयारी करके जाओ और एग्ज़ाम का दिन अच्छा नहीं गया तो फिर फिर अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं। तो हम चाहेंगे जब आप एग्ज़ाम देने के लिए गए तो आपने एग्ज़ाम में कैसे आंसर किया?
मतलब आंसर लिखने में एक तो आपको नॉर्मल लिखना है, मतलब आंसर शीट को सजाना नहीं है कि आप कुछ अलग कर रहे हैं। आपको जो रियल आंसर है, और आंसर पूरा बुक वाला नहीं रहना चाहिए, कुछ आप, आप, आप जो समझ रहे हैं वो भी लिखना, और आधा बुक वाला रहेगा, आधा आपका खुद का भी आंसर रहना चाहिए। और आंसर को सजाना ही, आप नॉर्मल जैसे लिखते हैं, नॉर्मल जो पेन है, नॉर्मल आपका जो राइटिंग है, आपको वैसे ही लिखना।
सुनने में हमें ये भी आया था सालू कि तुम्हें वेरिफिकेशन के लिए बिहार बोर्ड पटना बुलाया गया था, तो कैसे कॉल आया, किसने मैसेज किया आपको, फिर आप वहाँ कब गई, कैसा रहा वहाँ का सफ़र?
हाँ, हमको कॉल आया था बारह मार्च को हमको कॉल आया था कि आपको बिहार बोर्ड ऑफिस पटना पहुंचना है। तो हम तेरह को यहाँ से, तेरह को रात में निकले थे, वहाँ पर चौदह, चौदह को वेरिफिकेशन था, चौदह को वहाँ पहुँचे। फिर वहाँ पे अंदर गए, वहाँ पे बुलाया गया। उसके बाद फिर कुछ देर एक, एक घंटा बैठे होंगे, उसके बाद फिर अंदर ले जाया गया जितने भी स्टूडेंट थे। फिर वहाँ वेरिफिकेशन हुआ, कुछ क्वेश्चन पूछा गया, इंट्रोडक्शन लिया गया, थोड़ा कुछ सिलेबस का क्वेश्चन था, कुछ अलग से भी, या फिर कुछ इंट्रोडक्शन से रिलेटेड थोड़ा लिखने भी दिया गया राइटिंग मैच के लिए। उसके बाद फिर हम लोग आ गए थे।
जैसे ही आपको कॉल आया होगा वेरिफिकेशन के लिए तो आपको लगा होगा कि हमने तो अच्छा किया तो हमें कॉल आया, तो फिर कैसा लगा आपको?
मतलब हम तो बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे, घर में भी, हमसे ज़्यादा तो घर में ही सब खुश हो गए थे कि हाँ कॉल आया है। बोल, पहले ही बोला गया था कि आपका टॉपर लिस्ट में नाम है, तो लग गया था कि हाँ नंबर तो बहुत अच्छा है, तभी कॉल आया है वहाँ से। वो सब बहुत एक्साइटेड हो गए थे।
चलिए, बहुत बहुत बधाई आपको पुनः एक बार, आप भविष्य में भी अच्छा करें, हमारी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं आपको।
थैंक यू सो मच. और मैं के वी स्टूडियो को भी थैंक यू बोलना चाहूँगी, स्पेशली रोशन सर को, जिनके वजह से हम जैसे बच्चों को ऐसे प्लेटफॉर्म पे बोलने का मौका मिला है कि हम लोग अपनी बात रख सकें। Thank you so much.
हम बहुत खुश हैं अपने पोती के सफलता पर, अत्यंत ही खुश हैं। ऐसा कौन दादी नहीं होगी जो अपने पोती के इतना टॉपर करने में खुश नहीं रहेगी।
सालू के बारे में बताएं, सालू का स्वभाव कैसा है?
सालू का बहुत ही अच्छा स्वभाव है, मेरे साथ भी वह बहुत अच्छा स्वभाव से रहती है, बहुत अच्छा ही व्यवहार के, पढ़ाई लिखाई के सिवा वह दूसरे जगह नहीं जा सकती है।
पढ़ाई लिखाई में?
अच्छे से पढ़ाई लिखाई घर में ही करती।
घर में उसका
प्रोत्साहन तो मिला किए ही, तो पोती थी तो ज़रूर किए। हमको ऐसा बात नहीं है जो हम बेटी को नहीं पढ़ाएंगे, नहीं। हमारे घर में अगर पांच बेटी है तो हम सबके लिए बराबर सोच रहे हैं और सोचते रहेंगे जब तक जिंदा रहे।
मेरा नाम संजय कुमार राय है। हाँ, बेगूसराय डुमरी से मतलब से बिलोंग करते हैं। हम प्राइवेट जॉब करते हैं पूर्णिया में।
आपकी बेटी टॉप की है,
जी, बहुत खुशी की बात है, सुनने को मिला था हमको किसने सालू मतलब अच्छे से बेगूसराय ज़िला में जीडी कॉलेज से कॉमर्स में अच्छे अंक प्राप्त कर करके ज़िला का नाम रोशन की है लेकर के। हम्म, और हमें बहुत गर्व हुआ इस बात को। हम तो सोचते हैं सर कि सालू जैसा बेटी भगवान सबको दे लेकर करके। हाँ क्योंकि उसके विचार और व्यवहार, उसके संस्कार से हम काफ़ी मतलब से खुश रहते हैं। हमने कभी उसको प्रेस नहीं किया कि तुम कभी कब पढ़ो, नहीं पढ़ो, क्या पढ़ो, नहीं पढ़ो, लेकिन इतना ज़रूर हम करते थे कि हम जब भी देखते थे तो उसके हाथ में बुक ही रहता था। और हम कभी कहते थे कि बेटा थोड़ा सा घूम लो, थोड़ा फिर लो, तो वह हमेशा बोलती थी रहती थी कि पापा बुक छुड़ा करके हमको दूसरा चीज़ में मन नहीं लगता है लेकर करके। तो हम कहे फिर भी बेटा मतलब अच्छे से दस मिनट आधा घंटा इधर उधर टहल लेने में माइंड फ्रेश हो जाएगा। और हमने कभी दबाव नहीं बनाया उसको। हम्म। और मुझे पूर्ण विश्वास पहले भी था और अभी भी है, और उम्मीद तो हम आगे भी रखते हैं कि सालू अपने व्यवहार, अपने विचार, अपने संस्कार से, अपने पढ़ाई से कभी कम से कम गार्जियन को बोलने का मौका नहीं देगी लेकर के।
मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा आज मेरी बेटी जिला में टॉपर बनी है। शालू बहुत ही अच्छी और समझदार लड़की है। पढ़ने के लिए उसे बोला नहीं जाता था जो तुम कब पढ़ोगी, कब लिखेगी, कब उठेगी। अपना समय पर रूटीन के मुताबिक पढ़ाई करती।
मेरा नाम श्रुति है। मैं S B S S college से पढ़ रही हूँ। इंटर की स्टूडेंट हूँ। शालू मेरी बहन है। वो ज़िला में टॉप की है। बहुत अच्छा लग रहा है और हम भी उसी तरह करना चाह रहे हैं। उसी की तरह पढ़ना चाह रहे हैं कि ताकि हम भी ज़िले में टॉप करें।
तो आपने सुना शालू राज के बारे में। शालू राज ने इंटर कॉमर्स स्ट्रीम में जिले में टॉप करके अपनी माता पिता के साथ साथ पूरे परिवार का नाम रोशन किया। हमारी ओर से पुनः एक बार इनको शुभकामनाएं होंगी। ये सीए करना चाहती हैं तो हम चाहेंगे ये सफल हो। इन टॉपरों की कहानी को सुनने के लिए और उस कहानी को सुनकर के मोटिवेट होने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, stars of Bihar YouTube channel को सब्सक्राइब करें, जो हमारा फेसबुक पेज है Dr Roshan Kumar, उसे ज्वाइन करें और हमारे जिले से या पूरे बिहार के जो सितारे हैं उनकी कहानी को सुन करके आप प्रेरित हों। कैमरामैन शिवम के साथ मैं गौरव कुमार पाठक, केवी स्टूडियो बेगूसराय।